महर्शी पातांजली ने समाज में रहने के हमें आठ मार्ग बताये थे कि हम समाज में रहके कैसे योग साधना और आचरन कर सकते हैं उसका पहला मार्ग है यम और यम का पहला चरन है अहिंसा आज हम अहिंसा के बारे में बात करेंगे पहले हम यह जानते है कि यम क्या है यम है रिस्ट्रेंट्स, that means not to do things अभी योग is always talks about positive things so it is using the positive words like अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्माचर्य और परिग्रह अहिंसा का बतलब है non-violence and अहिंसा का opposite होता है हिंसा तो योग हमें ये कहता है हमें हिंसा नहीं करनी चाहिए आजकल हम बहुत देखते हैं कि हिंसा हर जगा पर हिंसा प्रेश्टाचर चालू रहता है ऐसा क्यू होता है? क्योंकि कही ना कही हमारा मन हमारे वश में नहीं है अब ये हिंसा क्यू होती है? हिंसा इसके लिए होती है कही ना कही मानों में क्रोध है कही न कही लालच है, कही न कही व्याभिचार है और आप जानते हो इन चीजों का आपके शरीर के उपर क्या आसर होता है अब आप बताईए, जब आप क्रोध एक बार करते हैं, दो बार करते हैं लेकिन ये अगर आपकी आदत ही है, तो आपके शरीर का क्या हाल होगा? तो इसके लिए जो अहिंसा का, हिंसा का रूट को जो है क्रोध, उसको हमें नश्ट करना बहुत जरूरी है. जैसे कि क्रोध से आप देखेंगे हार्ट अटाक्स, हाइबीपी, हाइपर टेंशन्स, ये तो बहुत ही कॉमन, उपर से डाइबिटिस, क्या आप जान सकते हैं, डाइबिटिस भी एक स्ट्रेस और टेंशन और क्रोध का एक महान रोग है? तो आई ये, आज हम ये संकल्प लेते हैं, कि आज से हम हमारा जीवन अहिंसा से शुरू करते हैं, जिस वज़े से हम किसी को भी शारिरिक, मानसिक और वैचारिक दुष्टी से दुखी नहीं करेंगे और खुद भी दुखी नहीं होंगे.